जैन तेव्थ कैवल्य धाम संपूर्ण भारत के जैन समाज के लिए आस्था का केंद्र बन चुका है बत्ती सेकर में फैले परिसर में सभी मंदिरों को संग्मर्मर पत्थर से तयार किया गया है कैवल्य धाम में भगवान आदिनात की पूजा चंदन से होती है चंदन की कमी ना हो इसलिए परिसर में चंदन की पेड लगाए गए है कुछी सालों में भव्य मंदिर बना दिया गया और 2008 में मंदिर में भव्य समारों में मुर्तियों की प्राण पतिश्था की गई एक मात्र ऐसा तिर्थ है जहां एक ही परिसर में 29 मंदिर का निर्मार किया गया है जिन में जैन धर्म के 24 तिर्थकारों की प्रतिमाय इस्थापित की गई है देखें पूरी रिपोर्ट हमारे विशे समाद्दाता अखिलेश द्वेदी दिखाएंगे आपको जैन धर्म का सबसे प्रवित इस्थापित केबल धाम की विशेस्था हम इसको 36 गड़ का हिमाले बोलते हैं कि हिमाले तीर थे तो ऐसा प्रमात्मा विराजमान है पूरे 36 गड़ नहीं पूरे हिंदूस्तान के अंदर और फॉरंग के अंदर भी जो है लोग यहां के दर्शन करने के लिए यहां आते हैं और यह जितने मंदिर बने हैं यह हजारों बरस चलेंगे ऐसे तो 36 गड़ के हर छोटे बड़े मंदिर में जैन मंदिर हैं लेकिन सद्धालों ने 15 साल पहले एसे मंदिर की कलपना की जहां अभी तीर्थ कारों की प्रतिश्ठापित किया जा सके इसके लिए राजधानी से महज 10 किलो मीटर दोर खारों नदी के समेप कुमहारी गाव में जमीन तलासी गई जैन साधू साधूयों ने निरक्षण करके वास्तु शिल्प को ध्यान में रख कर मंदिर बनाने की आग्या दि दानदाताओं के सहयोग से कुछी सालों में भव्य मंदिर बना दिया गया ओर 2008 में मंदिर में भव्य समारों में मुर्तियों की प्रान पतिश्ठा की गई यहां के सबसे बड़ी खासियत यह है कि मंदिन निर्मार में लोहे का इस्तमाल नहीं लगभग 32 सेकर में फैले परिसर में सभी मंदिरों को संग मरमर पथर से तयार किया गया है कहीं भी लोहे की जड़ का इस्तमाल नहीं हुआ है राजस्थान के मरकाना पत्थर से बना जैन तीर्थ कवेवल धाम संपूर भारत के जैन समाज के लिए आस्था केंद्र बन चुका है यह मद्ध भारत का एक मात्र एसा तीर्थ है जहां एक ही परिशर में 29 मंदिरों का निर्मार किया गया है जिसमें जैन धर्म के 54 तीर्थ कारों की प्रतिमाय स्थापित की गई है बीच में निर्मित बड़े मंदिर में भगवान आदित बिराजित है अगल बगल के मंदिरों में अन्य तीर्थ कारों की प्रतिमाय है इस खुबसूरत तीर्थ का दर्शन करने के लोग हर साल देश भर से लाखो सधालू आते हैं विरास्ते हैं ऐसे अवसर का इए अनोखा तीरत है और इसकी जो रचना है आप देखेंगे कि जिस वियाकार में इसकी रचना हुई है यह रचना आपको इंदुस्तान में कहीं देखने के लिए नहीं मिलेगी इतना संदर वाता आनिहाका आपकी संदर प्लांटेशन व्यवस खाने की विवस्ता सबसे बड़ी बात है कि सादू संतों के रहने की बहुत ही अनुकूल जगह है कि उनको जो चीज की अनुकूलता चाहिए वो चीज सब यहाँ पर मिलती है इसलिए यह 56 गड़ का हम इसको 36 गड़का हिमालय बोलते हैं कि हिमालय भाधिम हमारे जो परमात्मा हुए हैं माविज् Avoid स्वामी जिनका शास्वन में सब्सक्राइब दश्रन करनेorg उत्त एक सा स्थान पर नइक तो चौविस मंदिरों सब्सक्राइब पढ़ता है उनको जो दो मंदिर आपने नीचे देखए दो दो मंदिर जो है, वो हमारे जो अधिस्टाइक देव्देवी होते हैं, उनके वो मंदिर है, जो तीर रक्षा करते हैं। शाद से आपने यह देखा जो मंदिर 28 सौवा, इसको हम दादा बाड़ी बोलते हैं, जो हमारे खर्तर का समदाई में हमारे चार दादा गुर्दे हुए जिन्होंने लाखों अजेनों को जैन बनाया और हमको जैन बना के गोतर दिया कैसे हमको अपना आचार रखना कैसे अपना विचार रखना कैसे अपने भाव रखना कैसे अपने को धर्म की प्रवावना करना और धर्म क्षित्र में कैसे जुड़ना इस सब चीज़ का हमको अंगली पकड़ के उन्हों चिखाया इसलिए उनका उपकार है जहां भी मंदिर बनता है खतरगच का वहाँ पे आपको इदादावारी आउश्य मिलेगी और मांसाहार से सब वसन से हमको मुक्त कराया उसी के लिए और ये जो मंदिर है पाड़ना मंदिर प्रमात्मा आदिनाथ ने 400 दिन तक क्योंकि उससे में आहर की किरिया नहीं थी तो वू 400 दिन तक उपास जो किया था उन्होंने आहर नहीं मिलने से अभी उसी को दास्यों को ले जागा, लेकिन वो कुछ करते हैं हैं अब चल जाते हैं ऐसा 400 उन्होंने बिना खाय निकाला और उसके बाद एक जगा उनको जैसा अनकूल चाहिए था वैसा पारना उनको भोजन मिला और वह भोजन मिला एकशुरस गन्यकरस गन्यकरस से उन्होंने कर पात्र में लेकर के 108 गड़े से उसका सेवन करके अपने व्रत को थोड़ा वो व्रत पूरे जैन समाज के अंदर कोई जैन समाल का पंत संपरदाय हो वो पंत इस वर्चे तब के पाढ़ने की अराधना को पालता है और अपने जीवन को धन्य करता है स्री कैवल धाम जैन स्वेतामबा ट्रस्ट के अध्यक्स रामचंद लुनिया ने एबं महामंती सुपारा संद गोलचा ने बताये कि तीस परिशा में 29 मंदिरों में साल भर में एक बार धोजा बदलने की परंपरा चली आ रही है सभी मंदिरों में एक साथ एक ही समय में बिदि विधान से मंदर चारण के साथ धोजा बदली जाती है पिछले बारा सालों में बारा बार धोजा बदली जा चुकी है श्री आदिनाद जैन श्वेतांबर तिर्थ कैवल्य धाम में 24 तिर्थ करूं की पतिमाएं अलग-अलग मंदिर में पतिष्ठाबी था 24 मंदिरों के बीच मूलनायक आदिनाद का मंदिर है जो इन सभी मंदिरों में सबसे बड़ा है इनके अलावा भैरों, तीन देवी देवताओं और एक दादा बाड़ी को मिला कर कुल 29 पतिमाएं मंदिर में है मंदिर की भव्यता और आस्पास का मनोहारी दृष्य मन को लुभाता है मंदिर में मुफ्त अस्पताल का संचालन भी किया जा रहा है इसमें एलोपैथिक, आयरवेदिक, होमियोपैथिक जॉक्टर सेवाए देते हैं साधू साधियों के लिए अलग से उपाश्रय बनाए गए है पछले कुछ सालों में यहां दस से अधिक मुबक्षू का भव्य दिक्षा समारों हो चुका है इस तिर्थ की परतिष्टा 2008 में संपन हुई और उसके बाद में हर साल कम से कम चार से पांच आयोजन इस तिर्थ में होते हैं बड़े आयोजन वर्षित पार्णा है उपजान तब भी यहां पे काफी हुए है उसके अंदर तीन सो चार सो लोगों की तपश्या हुई है और सभी इस तिर्थ में है इस तिर्थ में भोजन साला है निशुल्क भोजन साला हम रखे हुए हैं यहां पे आरोग्य धाम है जिसमें दवायां वगरे सब को फ्री डिस्टिबूशन है आसपास की लोग जो गाओं के आते हैं उनको सब को उनके लिए भोजन भी वितन किया जाता है उनकी दवायां भी फ्री में दी जाती रहने की यहां पूरी व्यवस्ता है और कमरे जहां तक हो सकता हम हर थुईदा उनको देने की कोशिज करते हैं इस तेरित की महिमा जो है पूरे 36 गड़नी पूरे हिंदूस्तान के अंदर और फॉरन के अंदर भी जो है लोग यहां के दर्सन करने के लिए यहां आते हैं और उनको भी पूर सुईदा का उनका ख्याल रखा जाता है यह रेलवे लाइन के किनारे पे है और रेलवे से जि जियए जो महिलाओं को भी इतनी तबज्यु देता और वो भी इतनी साध्युई बनती है अपना घर बार त्याक करके वरना महिलाओं को इस वर की तरड़ जाने के लिए सिर्फ जैन धर्मी इतना अग्रिशित करता है और वो अपना सब घर बार छोड़ कर जो बोलते ना कि महिलाएं सने नहीं छोड़ सकती बच्चों से पती से उन सब को छोड़ के भी आज वो इसमें और इस समय भी आपको बहुत सी साधवी देखने को मिलेगी जो छोटे से ले कि मुयने ये छंच खो दिया है अपन सिमेंट से बनाएवे मकान और भावन जितने होते हैं उनकी उमर पचास से सौ साल होती है और ये जितने मंदिर बने हैं ये हजारों बरस चलेंगे तो जो अपने अपने कहीं पर भी जाते हैं कोई भी मंदिर हो जितने भी मंदिर के स् पत्थर की बने रहते हैं, उसके पिछे कार्ण वही है, कि बहुत लंबे समय तक लोगों को भक्ती करने मिलें. झाल झाल